आज बनाते हैं हम wouste Haakh te Mujhe। इसको Red Spinach बोलते हैं और red radish है ये। स्प्रिंग के मौसम में कश्मीर में काफ़ी ज़्यादा ये खाया जाता है, बहुत टेस्टी बनता है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा घर पे। और अगर आप चाहते हैं ये वीडियो कश्मीरी में सुनना तो आप हमारे Facebook page Kashmir food fusion पे कश्मीरी में भी सुन सकते हैं सारा वीडियो। मैंने यहाँ पे wouste Haakh या Red Spinach लिया है एक किलो। इसको लीव्स इस तरह काटने होते हैं, साफ़ किया है। और red radish मैंने ली है आधा किलो। इसको भी आपको क्लीन करना होता है और उसके बाद वॉश करके रखा है हमने ये। तो जो ये red radish है, अगर ये बड़ी साइज़ की है जैसे मैं दिखा रही हूँ आपको, फिर आप इसको दो हिस्से कर सकते हैं। और अगर आपको लगे कि ये छोटे या मीडियम साइज़ के हैं तो आप इनको एज अ होल भी रख सकते हैं, तब ज़रूरत नहीं है इनको दो हिस्से में करने की। लेकिन अगर बड़ी है तो आप इनको दो हिस्से में कर सकते हैं डिवाइड। ये देख सकते हैं आप, इनको आप थोड़ा नमक छिड़क सकते हैं और साइड पर रख सकते हैं। यहाँ पे मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है या कश्मीर तेल कुकिंग के लिए। जब वो तेल गर्म हो जाएगा इसमें हम डाल देंगे रेडिश। रेडिश को आपको फ्राई करना है अच्छे से। आपको रेडिश समझ में आ जाएगी फ्राई हो गई है। जब इनका कलर देखिए डार्क है, अभी थोड़ा लाइट हो जाएगा कलर और ये सॉफ्ट हो जाएंगी पहले से, क्योंकि अभी ये हार्ड होती है, लेकिन फ्राइंग के दौरान ये काफ़ी सॉफ्ट हो जाती है। यहाँ पे देख सकते हैं इनका लाइटिश पिंक कलर बन गया है और सॉफ्ट हो गई है। हम सारी रेडिश निकाल के रखेंगे, मूली निकाल के रखेंगे एक प्लेट या बोल में, और सेम मस्टर्ड ऑयल हम यूज़ करेंगे फर्दर कुकिंग के लिए। तो सेम पैन में मैं सेम मस्टर्ड ऑयल में डाल रही हूँ एक प्याज। ये बारीक काटना है प्याज, ये तड़के के लिए हम इस्तेमाल कर रहे हैं। प्याज को आपको अच्छे से फ्राई करना है। जब प्याज ब्राउन कलर का हो जाएगा तब जाकर आप इसमें ऐड कर देंगे wouste Haakh जो हमने वॉश करके रखा है और ड्रेन किया है ताकि छींके ना उठे। अगर देखिए पानी होगा। यहाँ पे हम wouste Haakh इसमें ऐड कर रहे हैं क्योंकि प्याज जो है वो अच्छे से ब्राउन हो चुके हैं। Wouste Haakh पहले आपको लगेगा कि बहुत क्वांटिटी में है जो लाल पालक है, Red Spinach, लेकिन फिर ये काफ़ी श्रिंक हो जाती है, इसको काफ़ी पानी निकलता है और उसी पानी में ये कुक हो जाती है। हल्का सा यहाँ पे आप नमक ऐड कर देंगे, आधी छोटी चम्मच या एक चम्मच, ताकि इसमें पानी निकल जाए सारा नमक ऐड करने की वजह से। और उसी पानी में ये कुक भी होगी और फ्राई भी होगी जब पानी रिड्यूस हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुक हो रही है अभी और पानी अब ये छोड़ देगी। यहाँ पे पानी काफ़ी देखिए निकल चुका है इसका, लेकिन अभी हमें इसको और इसी पे फ्राई करना है जब तक ना सारा पानी रिड्यूस होगा। पानी रिड्यूस होने के बाद हम इसमें डाल देंगे स्पाइसेस। अब यहाँ पे पानी काफ़ी रिड्यूस हो चुका है, इसमें मैं ऐड कर रही हूँ बाकी स्पाइसेस। पहले हम इसमें ऐड कर देंगे गार्लिक का पेस्ट। मैं यहाँ पे एक बड़ी चम्मच डाल रही हूँ गार्लिक का पेस्ट। उसके बाद डाल रही हूँ लाल मिर्च एक चम्मच। साथ में हम इसमें ऐड कर देंगे हल्दी एक चम्मच और ऐड कर देंगे हम इसमें सौंफ का पाउडर या कश्मीरी में इसको बेदियान बोलते हैं एक चम्मच। और हम डाल देंगे इसमें जिंजर पाउडर या शोंठ, ये भी डाल देंगे आधी चम्मच। अच्छे से मिक्स करेंगे इन सारे स्पाइसेस को, wouste Haakh के साथ फ्राई कर देंगे। आप कोई भी स्पाइस इनमें से ऐड कर सकते हैं, स्किप कर सकते हैं अपने चॉइस के मुताबिक, जैसे आप घर में खाते हैं।
जब ये फ्राई हो जाएंगे स्पाइसेस के साथ wouste Haakh, तो हम इसमें ऐड कर देंगे फ्राइड रेडिश जो हमने मुझे रखी थी फ्राई करके, वो इसमें ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे wouste Haakh और मुझको। यहाँ पे देख सकते हैं आप। अब इसमें ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है, बस हल्का सा ऐड करना है ताकि जो ये मुझे है या रेडिश ये भी थोड़ी सी और सॉफ्ट हो जाए। तो हम इसमें आधा गिलास तक पानी ऐड कर देंगे। पानी ऐड करने के बाद हम इसको नमक चेक करेंगे, अगर कम आप ऐड कर सकते हैं। लिड से कवर करके इसको कुक करेंगे जब तक सारा पानी इसमें रिड्यूस ना हो। इस रेसिपी में पालक में पानी नहीं रखते हैं। तो ये देखिए इसको अच्छे से पानी सारा रिड्यूस हो चुका है और wouste Haakh तो मुझे जो है वो तैयार है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, मुझे अगर सॉफ्ट लगेंगे आपको तो फिर इट्स डन। अब आप इसको निकालेंगे, सर्व करेंगे। इसको गर्म चावल के साथ खाया जाता है और काफ़ी ज़्यादा लजीज बनता है ये। आप चाहें तो इसको रोटी के साथ भी कंज्यूम कर सकते हैं। आप भी ये वीडियो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मुझे उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी और कमेंट्स में ज़रूर लिखिए।